Next question. Question says a straight uh, conductor carrying current I splits uh, into two parts as shown in the figure. The radius of the circular loop is R. Uh, सवाल है the total magnetic field at the center P of the loop is option है 0, 3 uh, mu naught I by uh, 32 R outwards. All right, these are four options. ठीक है, बहुत ही सिंपल सवाल है। प्रैक्टिस अगर आपने सवालों की कर रखी है तो विद इन थर्टी सेकेंड इसका आंसर आना चाहिए आपका। मैं आपको बताता हूँ इस सिनेरियो में हो क्या रहा है। सो, ये आपका circular loop है, एक करंट यहाँ से ऐसे आया और ये करंट यहाँ से बाहर चला गया। सो, यहाँ से लेट से करंट आपका आई आया, यहाँ से करंट आपका लेट से I one गया, इस डायरेक्शन में करंट आपका आई टू गया। इस सेंटर पे <clears throat> आपको कोई पी पॉइंट है, यहाँ पे आपको बताना है magnetic field क्या होगी। नाउ ये बात अपने को पता है कि जब हम magnetic field due to R की बात करते हैं, सो ये आपकी दो आर्क हो जाएंगी, इसका एंगल है 90 डिग्री और इसका एंगल है, आ, इसको एक काम करते हैं पाई बाय टू लिखते हैं, आ, और ये वाला एंगल है three pi by two, alright, two seventy degree या थ्री पाई बाय टू। ये बात अपने को पता है कि magnetic field are की वजह से हम लिखते हैं mu naught I divided by alpha divided by four pi R. ये किसी भी आपकी अल्फा एंगल का जो लूप है उसकी वजह से आपकी करंट की वैल्यू आती है। नाउ यहाँ पे अगर हम बी वन और बी टू का रेशो देखेंगे तो बी वन, अगर हम इसको बी वन कहें डिवाइडेड बाय बी टू, ये आएगा म्यू नॉट और फोर पाई आर कॉमन है तो ये बाहर निकल जाएंगे, ये आ जाएगा आपका I one multiplied by alpha one divided by I two multiplied by alpha two. ना अल्फा वन अल्फा टू अपने को ऑलरेडी पता है वन इस टू थ्री के रेशो में है, सो इसकी वैल्यू हो जाएगी अल्फा वन हमने रखा पाई बाय टू, इसको रखा थ्री पाई बाय टू, तो ये हो जाएगा आपका I one divided by three I two. तो ऑल uh, हमें यहाँ पे और जो करने की ज़रूरत है वो I one और आई टू का रेशो पता करने की ज़रूरत है। नाउ इस सवाल को अगर हम गौर से देखें तो यहाँ पे थोड़ा सा करंट इलेक्ट्रिसिटी के कॉन्सेप्ट लगेंगे कि ये वाला अगर मान लीजिए वायर है, उसकी लेंथ जो है इसका रेजिस्टेंस मान लीजिए आर है, तो क्यों क्योंकि इस वायर की लेंथ आपकी तीन गुना ज़्यादा है तो इसका रेजिस्टेंस आपका थ्री आर होएगा। इसका मतलब ये हो गया कि करंट जो इसमें जाएगा और इसमें करंट जाएगा उनमें करंट में फ़र्क होएगा। और ये बात अपने को पता है I one is to I two जो है वो आपका रेजिस्टेंस के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। इसका मतलब ये I one is to I two वो होएगा one by R one is to one by R two, और ये रेशो जो है आपका ये आ जाएगा one by R is to one by three R. इसको थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे तो I one divided by I two जो है इसकी वैल्यू हो जाएगी, इसे थ्री से मल्टीप्लाई करके थ्री बाई वन हो जाएगा। इसको अगर हमने यहाँ रखा तो ये वैल्यू हो जाएगी थ्री बाय वन मल्टीप्लाइड बाय ये वाला ओरिजिनल थ्री यानी कि वन इस टू वन। सो उस वजह से आपका बी वन और बी टू दोनों सेम सेम हो जाएगा। नाउ यहाँ पे अब हमें चेक करने की ज़रूरत है बी वन और बी टू का डायरेक्शन क्या है। तो बी वन इसकी वजह से, बी वन उसकी वजह से, अगर तो दोनों सेम डायरेक्शन में तो ऐड होके डबल हो जाएगा, अगर दोनों की डायरेक्शन अपोजिट है तो जीरो हो जाएगा। नाउ इसकी वजह से देखेंगे magnetic field इनसाइड है, इसकी वजह से देखेंगे magnetic field आउटसाइड है, इस वजह से यहाँ पे आपका बी नेट जो आएगा, नेट magnetic field, That will be equal to zero. So इसको लंबा चौड़ा कैलकुलेट करने की बजाय अगर आप रेशो से कैलकुलेट करेंगे तो आपको पता चल जाएगा ये ज़ीरो हो जाएगा। अगेन यहाँ पे जो कॉन्सेप्ट सीखने की ज़रूरत है वो ये है कि ये वाला एंगल JEE में इस तरह का सवाल पूछा हुआ है कि उन्होंने यहाँ पे थीटा एंगल दिया था, अपने को तो यहाँ पाई बाय टू और थ्री पाई बाय टू का एंगल दिया, वहाँ पे आपको कोई भी रैंडम थीटा था कि दो वायर हैं, यहाँ पे थीटा एंगल बना रही है, दूसरे वाला टू पाई माइनस थीटा है, उस केस में भी आपकी इसकी वैल्यू जीरो आएगी फॉर द सिंपल रीज़न कि इसकी वजह से magnetic field और इसकी वजह से जो magnetic field है वो इक्वल एंड अपोजिट होंगे and they will cancel each other. So based on this, uh, हम कह सकते हैं कि आपका option number A zero would be the right answer.